हाई लवलीज मेरे नाम है आरजे मेहक और हमने कल बात करी थी मेकप मिट्स के बारे में आज हम बात करने वाले हैं हैर मिट्स यानि कि कुछ गलत फहिमिया हमारे मन में हैं रिलेटेद तो अवर हेर तो लेट्स किट स्टादेड मिट नॉमबर वान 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 टू थी फोड़ फाइं नागी हैंट्री ताइमस हैर कोंब करने से हमारे हैर बड़े हैं शायनी बांसी एंहल्थी रहते हैं यह सबसे बड़ा मिट है कितना खीचेंगे कितने टैंगल आप 10-15 बार थोड़ा थोड़ा अगर कॉम करेंगे तोड़ा आपको अच्छा लगाने के लिए कि स्केल्प से जो कुछ डर्ट है या मिट्टी लगी हुई है तो वो शायद क्लीन हो जाए और ब्लॉर्ड सर्फिलेशन थोड़ा सा बढ़ जाता है लेकिन किसी के अच्छे ब वाले जो हैर है ना वह भी तो वाइट हो गए तो हमारे बॉड़ी में मेलेनिन नाम का एक जो तत्व होता है उसकी वजह से हमारी स्किन का भी जो कलर है या हमारी हैर का कलर मेलेनिन की वजह से होता है और जैसे जैसे हमारी एज बरती है वह मेलेनिन कम होने लगता है नहीं निकलने वाला है लिक्विड की वो और बालो को भी सफेद कर दे। मतलब यह तो सफेद जूट हो गया। मिथ नमबर जो त्री है अगर आप आपके हैर को शेव कर देते हैं तो और अच्छा ग्रोथ आएगा। और अच्छे बाल आएंगे यह शायद कहीं गलत वहमी है। मैं किसी की जो religious feelings है उसे यहां पर hurt नहीं करना चाहती हूँ। वो अपनी कुछ मान्यताय होती है कुछ beliefs होती है वो जरूर उसमें शद्धा रख सकते हैं लेकिन science से उसका कोई लिना देना नहीं है। Myth No.4, regular trim करने से हमारे hair है वो लंबे होते है, growth अच्छा होता है। है, सच में? Trim हम कहां से करते हैं अपने hair को? End से, ओकी? यहां से करते हैं, बाल कहां से उगते हैं? यहां से, root से. बताओ, क्या connection है? दूर दूर तक नहीं है कहीं भी. हाँ, आप hair को trim करते हो तो split ends और उसस साइन्स इसमें काम नहीं करता है. Split ends, दो मुहें जो बाल होता है, महें वो वाला shampoo आता है ना, अरे वो वाला serum है ना, फला फला कंपनी का, अरे वो conditioner बहुत अच्छा है, उससे split ends सच में एकदम क्योर हो जाता है. I am extremely sorry to say, कोई भी ऐसा shampoo है, या कोई भी ऐसा conditioner या serum नहीं है, जो आपके split ends को एकदम से repair कर दे, सही कर दे, उसका एक ही इराज है split ends का वो ये है, कि आप थोड़े थोड़े बाल लीजिए, अगर आप पालर में जाके करवा सकते हैं, तो भी best है, घर पे भी अगर आपको खुद को भी करना हो, तो ऐसे आपके बालों को थोड़े होता है, वो conditioner नहीं कर सकते हैं, क्या हाल होगा हमारे scalp का, ऐसा नहीं होता है, मैं सबसे पहले आपको पता थो कि conditioner हमें करना है, ideally हम जहां से अपना pony बनाते हैं उसके बाद वाले जो बाल होते हैं उस पे हमें conditioner करना है, हमारे scalp पे हमें जहां पे shampoo हम करते हैं वहां पे conditioner नहीं करना होता है जिनकी भी scalp oily है वो light conditioner कर सकते है myth no.7 यह है कि अगर आपके hair में dandruff है मतलब आपका scalp बहुत ज़्यादा dry है लेकिन इसका opposite है आपका जो scalp है वो बहुत ज़्यादा oily है आपके scalp को breathe करने का मौका नहीं मिलता है तूकि उपर धूल मिट्टी का layer है पसीने का layer है और आप तेल डालते ही जा रहे हो रोज डालते जा रहे हो तो कुछ ऐसी वजहों से आपको dandruff हो सकता है अगर आपको dandruff है मैं आपको एक handy तरीका बताती हूँ coconut oil ले लीजिए आप ठीक है उतनी ही quantity में आप lemon juice यानि की नीमू जो नी चोड़ते है न हम उसका जो रस होता है दोनों mix कर दीजिए और scalp पे आप लगाईए आप उसे लगा के सो भी जा सकते हो दूसरे दिल सुबह उठके भी wash कर सकते हो या एक आता गंडे के बाद भी आप उसे wash कर सकते हो week में minimum आप दो बार कीजिए और result मिलेगा तो मुझे याद कीजिएगा myth no.8 यह है कि actually हमारे Indian mentality है वो कपड़े दोने का detergent हो बरतन साफ करने का वो liquid detergent या शोक हो नहाने का हो या शैंपू ही क्यों न हो हमारे मन में एक बात घर कर गई है कि जिसका बड़ा बड़ा जाग होता हो जिससे बड़ा सा फोम होता हो लेधर जिसका होता है वो ही में detergent का जो लेवल है कैमिकरी का लेवल है वो कुछ ज्यादा ही इसके माल किया गया है तो नैच्रल चीजों से आप वाश करेंगे ना आपके हैर को तो कभी ऐसे बॉबल्स नहीं निकलते है जैसे आपने बटर में लिक्यानी की छाच और मुलतानी मिट्टी को मिक्स करके पहले के जमाने में लोग hair wash किया करते तो थोड़े ना fancy shampoo हुआ करते थे तो थोड़े ना उसमें को यह साथ जहाग होता था लेकिन बाल कितने अच्छे साफ होते थे मिठ नमबर नाइन यह है कि बियर से hair wash करने पर हमारे hair और मेहक इतने ज्यादा सिल्की इतने ज्यादा shine ही हो जाते है हाँ बियर के अंदर का जो protein है उससे होते होंगे लेकिन किन्तु परंतु बट बियर के अंदर का जो alcohol होता है वो आपके hair को dry कर सकता है नुकसान कर सकता है myth no.10 यह है कि मेहक एक ही shampoo थोड़े नसालों से यूज़ करते हैं थोड़े थोड़े टाइम के बाद shampoo बदल से रहना चाहिए अलग-अलग brands के shampoo हमें यूज़ करना चाहिए आप बहुत ज़दा tension में रहोगे ना जितने दिन देखना आपके बाल उतने ज़दा मतलब ज़ड़ते हैं और आप इंदब मेरे ज़ड़े लगी बिंदास बेफिकर रहते हैं तो जो भी है वाईया अब यही है फसल तो I hope की मेरा ये वीडियो आपको काफी helpful रहा होगा और अगर रहा है तो प्लीज आपकी comment के जरिये मुझे suggestion बेचे रहेगा ये मेरा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज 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 मेरे चैनल को subscribe कीजेगा So thanks for watching my video Bye bye lovelies